हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे ReviewTab के अंदर protect sheet के बारे में, protect workbook इसके बारे में, allow edit range इसके बारे में यहाँ पे इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे protect sheet. तो ये protect sheet क्या होती है, जैसे ये हमारी sheet यहाँ पे ओपन है, ये देखो ये वर्कबुक है जिसमें कि दो शीटें हैं, ये देखो sheet नंबर वन, ये sheet नंबर टू। तो ये sheet नंबर वन यहाँ पे ओपन है। ये हमारे पास इम्पोर्टेंट डेटा है। हम चाहते हैं कि यहाँ पे कोई भी दूसरा यूज़र इसको एडिट ना कर सके, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पासवर्ड लगाएंगे ताकि दूसरा कोई भी यहाँ पे एडिट ना कर सके। तो पासवर्ड लगाने के लिए हम यहाँ पे protect sheet पे क्लिक करेंगे। protect sheet पे क्लिक करने के बाद ये protect sheet डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम पासवर्ड लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पे इसको चेक रखेंगे, protect worksheet and contents of locked cell, इसको चेक करके रखेंगे। इसके बाद इन दोनों को चेक करके रखेंगे, सेलेक्ट लॉक्ड सेल और इसके बाद सेलेक्ट अनलॉक्ड सेल, ये दोनों चेक करके रखे। इसके बाद हम यहाँ पे पासवर्ड लगाएंगे। ये हमने पासवर्ड लगाया ए एस डी, ये पासवर्ड यहाँ पे लिखा। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। फिर यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड आएगा, जो पासवर्ड हमने पीछे भरा वही पासवर्ड हम यहाँ पे भरेंगे, ए एस डी ये भरा। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम कहीं भी क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे तो ये देखो यहाँ पे मैसेज आ गया कि पहले पासवर्ड भरो तब जाके यहाँ पे आप लिख सकते हो। इसके बाद ओके पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करेंगे, कुछ लिखेंगे, ये देखो फिर यहाँ पे पासवर्ड भरने के लिए बोलेगा कि पासवर्ड भरो, उसके बाद यहाँ पे आप लिख सकते हो कुछ भी। इसके बाद ओके पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर ये पासवर्ड पूछेगा, ये देखो पासवर्ड पूछ रहा है कि पासवर्ड भरो। तो इस तरह से हमने इस sheet को प्रोटेक्ट कर दिया है। अब कोई भी दूसरा यूज़र यहाँ पे एडिट नहीं कर सकता। अगर एडिट करना है तो उसके लिए यहाँ पे पासवर्ड भरना पड़ेगा। अगर पासवर्ड हम यहाँ से हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे अनप्रोटेक्ट sheet यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अनप्रोटेक्ट sheet डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे जो पासवर्ड हमने लगाया हुआ है वो हम यहाँ पे भरेंगे। तो यहाँ पे ए एस डी ये पासवर्ड हमने लगाया था, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया protect sheet. तो यहाँ पे अब हम कुछ भी लिख सकते हैं। ये देखो इस sheet पे यहाँ पे हमने कुछ भी लिखा। इसके बाद यहाँ पे अगर हम चेंज करना चाहें, जैसे यहाँ पे हम लिखेंगे टू हंड्रेड, ये लिखा, ये देखो तो ये अब यहाँ पे प्रोटेक्ट नहीं है, यहाँ पे पासवर्ड नहीं लगा हुआ है, हम यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, ये ये देखो अंडू किया। इसके बाद हम Protect sheet में और क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। तो ये देखो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे Protect sheet पे। ये देखो Protect sheet पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे Protect sheet डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आगे दिए गया है फॉर्मेट सेल। तो इसका मतलब ये होता है अगर हम सेल में फॉर्मेट करना चाहें तो हम फॉर्मेट कर सकते हैं। अगर हम इसको चेक करेंगे तो फॉर्मेट कर सकते हैं। फॉर्मेट के अलावा हम कुछ भी काम नहीं कर सकते। ये देखो इसको चेक किया फॉर्मेट सेल, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम कुछ लिख नहीं सकते, केवल फॉर्मेट कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे 900 यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे 200 लिखना चाहा तो ये देखो यहाँ पे ये लिखा नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पे अप्लाई हुआ है फॉर्मेट, केवल हम यहाँ पे फॉर्मेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये 900 है, यहाँ पे फॉर्मेट करना है तो होम टैब पे जाएंगे, इसका यहाँ पे बोल्ड करेंगे। ये देखो ये बोल्ड हो गया। बोल्ड होने के बाद अगर इसका साइज़ बढ़ाना चाहते हैं तो ये देखो साइज़ बढ़ा सकते हैं, इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। ये देखो 20 ये साइज़ रखा। इसके बाद अगर इसको कलर में करना चाहते हैं तो ये देखो ये कलर में आ जाएगा, इस कलर में आ जाएगा। ये लास्ट में 400 है, यहाँ पे 100 लिखेंगे तो ये लिखा नहीं जाएगा। ये देखो ये पासवर्ड लगा हुआ है। तो ये देखो यहाँ पे हम केवल फॉर्मेट कर सकते हैं, बाकी कोई भी काम यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। इसके बाद इसको सभी को अंडू करते हैं। ये ये देखो सारा अंडू किया, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद Protect sheet डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे फॉर्मेट सेल ये हो गया, इसको यहाँ से अनचेक करते हैं। बाकी sheet में हम पासवर्ड लगाएंगे लेकिन कॉलम के लिए पासवर्ड नहीं लगाएंगे। अगर हम कॉलम इंसर्ट करना चाहें तो हम कॉलम इंसर्ट कर सकें। ये देखो इसको इंसर्ट कॉलम यहाँ पे इसको चेक किया। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लगाएंगे ए एस डी, ये पासवर्ड लगाया, ओके पे क्लिक किया। इसके बाद फिर यहाँ पे पासवर्ड लगाएंगे ए एस डी, ये पासवर्ड ओके पे क्लिक किया। यहाँ पे हम कॉलम इंसर्ट कर सकते हैं, बाकी काम नहीं कर सकते। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे ये देखो यहाँ पे पासवर्ड लगा हुआ है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे कुछ लिखेंगे, ये देखो पासवर्ड लगा हुआ है। ये देखो हमने कॉलम इंसर्ट करना है तो यहाँ पे ऊपर यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो इंसर्ट यहाँ पे आ गया। बाकी यहाँ पे बंद पड़े हुए हैं। इंसर्ट ये पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे कॉलम बन के आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे कॉलम को इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे रो को इंसर्ट करना चाहें तो रो को इंसर्ट नहीं कर सकते। ये देखो यहाँ पे राइट क्लिक किया तो यहाँ पे इंसर्ट जो है ये बंद पड़ा हुआ है। ये देखो इंसर्ट यहाँ पे बंद है। केवल हम यहाँ पे कॉलम को ही इंसर्ट कर सकते हैं। और कॉलम चाहिए तो हम फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, ये देखो एक और कॉलम यहाँ पे बन जाएगा। यहाँ पे हम केवल कॉलम को ही इंसर्ट कर सकते हैं, बाकी कुछ भी इस sheet में काम नहीं कर सकते हैं। इसके बाद अंडू करते हैं, कंट्रोल जेड ये प्रेस किया, ये अंडू हो गया। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हम ये जैसे कॉलम इंसर्ट किए, रो भी इंसर्ट हो जाए तो हम यहाँ पे इसको अनप्रोटेक्ट पहले करेंगे। ये देखो ए एस डी ये लिखा, ओके पे क्लिक किया, यहाँ से sheet जो है अनप्रोटेक्ट हो गई है। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद Protect sheet डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे इंसर्ट कॉलम, इसको यहाँ पे अनचेक किया। इसके बाद इंसर्ट रो, रो को इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे क्लिक किया। इंसर्ट रो पे क्लिक करने के बाद केवल हम यहाँ पे रो को इंसर्ट कर सकते हैं, बाकी sheet में कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकते। ये देखो यहाँ पे इसको चेक किया। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लगाएंगे, ए एस डी, ये पासवर्ड लगाया, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे पासवर्ड लगाएंगे ए एस डी, इसके बाद फिर ओके पे क्लिक किया। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे सीरियल नंबर ये चेंज करना चाहें, ये देखो ये यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा। यहाँ पे कोई चेंजिंग करना चाहे, डिवाइस यहाँ पे चेंज करना है, यहाँ पे कुछ लिखेंगे, ये देखो पासवर्ड यहाँ पे लगा हुआ है। अमाउंट पे यहाँ पे कुछ चेंज करना चाहें, ये देखो पासवर्ड लगा हुआ है। अगर हम यहाँ पे कॉलम को इंसर्ट करना चाहें तो ये देखो कॉलम इंसर्ट यहाँ पे बंद पड़ा हुआ है। अगर हम यहाँ पे रो को इंसर्ट करना चाहें तो हम रो को इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखो जैसे यहाँ पे रो चाहिए, ये यहाँ पे राइट क्लिक किया, इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ पे रो इंसर्ट हो जाएगी, ये देखो रो इंसर्ट होगी। तो यहाँ पे हमने केवल परमिशन दी हुई है कि हम रो को ही इंसर्ट कर सके इस sheet में, बाकी ये जो जितना भी डेटा है ये प्रोटेक्टेड है। तो इस तरह से हम यहाँ पे पासवर्ड लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अंडू करते हैं, कंट्रोल जेड प्रेस किया, अंडू किया। इसके बाद अगली जो कमांड है यहाँ पे Protect Workbook है। तो इसका काम क्या होता है, इसको यहाँ पे देखते हैं। जैसे ये एक वर्कबुक है, तो वर्कबुक के अंदर कितनी शीटें हैं, ये देखो दो शीटें हैं। तो अभी ये वर्कबुक प्रोटेक्ट नहीं है। अगर हम यहाँ पे प्रोटेक्ट कर देते हैं तो ना तो इन शीटों को हम रीनेम कर सकते हैं, ना डिलीट कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे अभी प्रोटेक्ट नहीं है, यहाँ पे sheet ऐड कर सकते हैं। ये देखो sheet नंबर थर्ड, ये sheet नंबर फोर, तो ये शीटें आ रही हैं। अगर हम इनको डिलीट करना चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। ये देखो राइट क्लिक किया है इसके ऊपर, यहाँ पे डिलीट किया, ये sheet डिलीट हो गई। इसको sheet नंबर फोर इसको भी डिलीट करना है, यहाँ पे राइट क्लिक किया, डिलीट कर दिया। अगर हम यहाँ पे रीनेम करना चाहें तो रीनेम भी कर सकते हैं। ये देखो sheet नंबर वन है, इसको रीनेम करना है तो यहाँ पे रीनेम, यहाँ पे क्लिक किया, इसको यहाँ पे नेम दे दिया ए, ये देखो ए नेम आ गया। अगर हम यहाँ पे टैब कलर चेंज करना चाहें, ये देखो जैसे ये कलर रखना है तो ये इस कलर में आ जाएगा। तो ये देखो हम वर्कबुक में sheet को कुछ भी कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं, नई sheet ले सकते हैं। लेकिन जब हम वर्कबुक को प्रोटेक्ट कर देंगे तो ना तो हम यहाँ पे sheet इंसर्ट कर सकते हैं, ना रीनेम कर सकते हैं, ना डिलीट कर सकते हैं। ये देखो करके देखते हैं इसको। Protect Workbook यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड लगाएंगे, तो पासवर्ड फिर हम यहाँ पे ए एस डी ये पासवर्ड लगाया, ओके पे क्लिक किया। फिर यहाँ पे कन्फर्म पासवर्ड पूछेगा तो यहाँ पे सेम पासवर्ड हमने यहाँ पे भरना है, ए एस डी, ये पासवर्ड भरा, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद अब देखो यहाँ पे वर्कबुक ये दो शीटें हैं, तो ना तो हम यहाँ पे sheet कोई ऐड कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे हम अगर sheet ऐड करना चाहें, ये देखो sheet नहीं आ रही है क्योंकि ये प्रोटेक्ट हो चुकी है। अगर हम यहाँ पे रीनेम करना चाहें तो इसके ऊपर ये देखो sheet नंबर टू इसको रीनेम करना है तो ये देखो यहाँ पे रीनेम बंद पड़ा हुआ है, डिलीट बंद पड़ा हुआ है, यहाँ पे टैब कलर बंद पड़ा हुआ है, हाइड बंद पड़ा हुआ है, अनहाइड बंद पड़ा हुआ है। तो कुछ भी काम हम यहाँ पे नहीं कर सकते क्योंकि ये जो वर्कबुक है ये यहाँ पे प्रोटेक्टेड है। इसके बाद अगर हम यहाँ से इसको अनप्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे protect workbook यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे अनप्रोटेक्ट करने के लिए वही पासवर्ड भरेंगे जो हमने पहले भरा था, जैसे ए एस डी ये पासवर्ड भरा, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे अब हम sheet को ऐड कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये sheet अगली आ गई। इसके बाद फिर क्लिक किया, ये अगली sheet आ गई। अगर हम यहाँ पे देखो जैसे ये sheet नंबर टू या इसको यहाँ पे रीनेम करना है, यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे रीनेम कर दिया, तो रीनेम यहाँ पे हम नेम देंगे बी। इसके बाद अगर टैब कलर ये चेंज करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, टैब कलर यहाँ पे हम ये रखेंगे, ये देखो टैब कलर भी चेंज हो गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे वर्कबुक को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगली जो कमांड है वो है allow edit range. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कमांड है। यहाँ पे हम इसको समझते हैं कि इसका काम क्या होता है। इसका मतलब ये होता है जैसे ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है, ये चार सब्जेक्ट है यहाँ पे, इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस। हम ये चाहते हैं कि इंग्लिश और हिंदी यहाँ पे कोई भी इन मार्क्स को एडिट ना कर सके। जैसे ये इंग्लिश के मार्क्स है, ये हिंदी के मार्क्स है, यहाँ पे कोई भी यहाँ पे एडिट ना कर सके। और ये जो मैथ्स और साइंस के मार्क्स है यहाँ पे कोई भी यहाँ पे एडिट कर सके। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, allow edit range यहाँ पे क्लिक करेंगे। येलो बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम न्यू पे क्लिक करेंगे। न्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टाइटल देंगे, तो टाइटल हम ये देंगे मैथ्स एंड साइंस, इसको टाइटल पे रखेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, मैथ्स एंड, ये मैथ्स एंड साइंस हमने टाइटल दिया। रेफर टू सेल, यहाँ पे हम रेंज सेलेक्ट करेंगे। ये रेंज हमने सेलेक्ट की, ये देखो यहाँ पे हम एडिट कर सकते हैं। तो ये रेंज सेलेक्ट की, ये देखो यहाँ पे आ गया सी टू से लेके डी सिक्स, ये सी टू और ये डी सिक्स, ये रेंज यहाँ पे आ गई। इसके बाद रेंज पासवर्ड, तो ये जो यहाँ पे पासवर्ड है इस रेंज के लिए ये हमने अलग से लगाना है, क्योंकि इसमें एडिट करना चाहें तो वो पासवर्ड हम भरेंगे, तो वो पासवर्ड यहाँ पे भरेंगे। ये देखो रेंज पासवर्ड, यहाँ पे हम लिखेंगे वन टू थ्री, ये इसके लिए पासवर्ड लगा। ये देखो मैथ्स के मार्क्स के लिए और साइंस के मार्क्स के लिए वन टू थ्री पासवर्ड लगाया। इसके बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद फिर हम यहाँ पे पासवर्ड भरेंगे। ये देखो वन टू थ्री ये पासवर्ड फिर हमने यहाँ पे कंफर्म किया। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। इसके बाद क्या करेंगे हम, इस पूरी sheet के लिए पासवर्ड लगाएंगे, तो वो अलग से लगाना है। तो इसके लिए यहाँ पे नीचे दिया गया Protect sheet, यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो इसके लिए अलग से पासवर्ड लगाएंगे। इसके लिए हम ए एस डी ये पासवर्ड लिखेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर यहाँ पे कंफर्म करेंगे पासवर्ड ए एस डी, ये पासवर्ड भरा। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो पूरी sheet के लिए अलग से पासवर्ड लग गया। और ये जो यहाँ पे मैथ्स के मार्क्स और साइंस के मार्क्स, इनके लिए यहाँ पे अलग से पासवर्ड लगा हुआ है। तो जो मैथ्स एंड साइंस के मार्क्स के लिए हमने पासवर्ड लगाया हुआ है, अगर हम यहाँ पे एडिट करना चाहते हैं तो वो भरेंगे। अब देखो यहाँ पे ये इंग्लिश और हिंदी, यहाँ पे हम कुछ भी लिखेंगे तो यहाँ पे लिखा नहीं जाएगा। ये देखो इंग्लिश जैसे यहाँ पे 55 है, यहाँ पे हम लिखेंगे 91। ये देखो ये बता रहा है कि यहाँ पे पासवर्ड लगा हुआ है, ओके पे क्लिक किया। अगर 88 यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ भी कुछ लिखेंगे, ये देखो पासवर्ड लगा हुआ है, यहाँ पे कुछ लिखेंगे, यहाँ भी ये पासवर्ड पूछेगा, ये देखो पासवर्ड लगा हुआ है। तो ये देखो यहाँ पे इंग्लिश के मार्क्स को यहाँ पे एडिट नहीं कर सकते हम, हिंदी के मार्क्स को यहाँ पे एडिट नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे हम मैथ्स एंड साइंस के मार्क्स को एडिट कर सकते हैं। ये करके देखते हैं, यहाँ पे 78, यहाँ पे हम लिखेंगे 91। तो ये देखो 91 लिखने के लिए यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा, तो यहाँ पे हमने दिया था पासवर्ड 123, ये पासवर्ड दिया था। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये पासवर्ड यहाँ पे ओपन हो गया है। तो ये देखो यहाँ पे कुछ भी लिखेंगे, यहाँ से लेके 78 से लेके यहाँ तक 59, यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। अब ये देखो 78 की जगह 91 करें, 91, ये 91 यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे जाते हैं, ये 65 है, यहाँ पे क्लिक किया, 77 करना है, ये देखो 77 यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे 88 दिया हुआ है, यहाँ पे 50 करेंगे, ये देखो 50 ये हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे 69 है, यहाँ पे 89 करेंगे, ये देखो 89 ये आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे इस रेंज में कुछ एडिट कर सकते हैं। लेकिन ये जो रेंज है यहाँ पे इंग्लिश के मार्क्स और हिंदी के मार्क्स, यहाँ पे हम कुछ भी एडिट नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे रेंज को अलाउ कर सकते हैं कि इतनी रेंज में केवल आप एडिट कर सकते हैं, बाकी रेंज में आप एडिट नहीं कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये अनप्रोटेक्ट करना चाहें तो यहाँ पे फिर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे अनप्रोटेक्ट sheet, यहाँ पे पासवर्ड भरेंगे ए एस डी, ये पासवर्ड भरा, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे Protect sheet आ जाएगा। तो ये देखो यहाँ पे sheet से पासवर्ड हट गया है और यहाँ पे आ गया है Protect sheet. तो इस वीडियो में हमने Protect sheet, Protect Workbook और allow edit range के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।